नमस्कार, मैं रितेश कुमार आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी को poshan tracker में ग्रोथ मॉनिटरिंग चार्ट कैसे भरेंगे, जैसे कि ग्रोथ मॉनिटरिंग की चार्ट में भी बहुत सारे ऐसे ऑप्शन है जिसको नए तरीके से अपडेट किया गया है, तो आज उसी के बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को अगर आप लोग स्किप कर देते हैं तो आपसे बहुत सारी ऐसी जानकारी है जो कि छूट जाएगी और आपको आगे चल के दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और हमारा यह वीडियो आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और जो भी नए व्यूअर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि हमें बच्चों का जो हाइट और वेट डालना है उसके लिए हमें बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बच्चे हैं उनका यहाँ पे हम आज नए तरीके से ग्रोथ चार्ट भरेंगे, जो उनका हाइट और वेट है उसको डालेंगे। तो आज हम आपको जीरो से छः माह वाले बच्चे का ही एंट्री करेंगे, उनका हाइट और वेट डालेंगे और देखेंगे कि उनका जो हेल्थ स्टेटस है वो किस प्रकार से दिखा रहा है। यहाँ पे जीरो से छः माह वाले बच्चों की लिस्ट ओपन हो जाएगी। ओपन हो जाने के बाद जैसे हम लोग पहले ग्रोथ मॉनिटरिंग करते थे, अब उसका जो तरीका है यहाँ पे बदल चुका है। अब हमको जो ग्रोथ मॉनिटरिंग करना है और इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसको ध्यान में रखना है, जैसे कि उसका हेल्थ स्टेटस का पता लग सके। तो सबसे पहले हम आपको एक बच्चे का जो हाइट और वेट है उसको डाल देते हैं। डालने के बाद आपको समझाएंगे कि किस प्रकार से बच्चों का हेल्थ स्टेटस दिखा रहा है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे जो कैटेगरी है वो चेंज हो चुका है। पहले ही यहाँ पे हम लोग आ, सिर्फ आ, जो है बच्चे का हेल्थ स्टेटस देखते थे कि वो बच्चा नॉर्मल है या फिर अति कुपोषित है, कुपोषित है या फिर ओवरवेट है। इस प्रकार से हम लोग बच्चों का हेल्थ स्टेटस चेक कर पाते थे। और जैसे कि अब जो है कि यहाँ पे बच्चों का जो हेल्थ स्टेटस है उसको यहाँ पे तीन कैटेगरी में देखने को मिलेगा, जैसे कि वेस्टेड, स्टंटेड, अंडरवेट। तो ये तीनों कैटेगरी के बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी दूंगा, आप लोग वीडियो को पूरा ध्यान से ज़रूर देखिएगा। और जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, अप्रचलित सभी बच्चों का जो दिखा रहा है, यानी ये जो डेटा है वो पुराना हो चुका है। अब हमको नए वाला जो इस मंथ का हमने हाइट और वेट बच्चों का मापा है उसको डालेंगे और डालने के बाद देखेंगे कि यहाँ पे बच्चों का जो स्टेटस है वो क्या शो कर रहा है।
तो हाइट और वेट डालने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना है, यहाँ थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे चले जाना है और इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे जाने के बाद हमको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं विकास की निगरानी ग्रोथ मॉनिटरिंग। और जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि विकास की जो निगरानी है ग्रोथ मॉनिटरिंग, हमने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था। यहाँ पे जो ये हिंदी में दिखा रहा है अभी फ़िलहाल, इसको पिछले वीडियो में हमने दिखाया था कि यहाँ पे इसको इंग्लिश में अपडेट किया गया था और देखिए फिर इसको हिंदी में ही अपडेट कर दिया गया है। यानी अभी भी पोषण ट्रैकर ऐप में काम चल रहा है, धीरे-धीरे कुछ ना कुछ चेंजिंग किया जा रहा है। तो चलिए हम उसको ओपन करते हैं विकास की ग्रोथ मॉनिटरिंग को, और इस महीने का जो बच्चों का हाइट और वेट है उसको डालेंगे। हमने यहाँ पे उस बच्चे का जो हाइट है और जो वेट है इस महीने का हमने यहाँ पे डाल दिया है। डालने के बाद ये जो सबमिट वाला ऑप्शन है उस पर हमको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, रिकॉर्ड सफलतापूर्वक बनाया गया, इस प्रकार से मैसेज आपको देखने को मिलेगा। और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा रिफ्रेशिंग करेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो बच्चे का स्टेटस है वो यहाँ पे कैसा दिखा रहा है। तो देखिए अब यहाँ पे आप लोग ध्यान से समझिएगा, जैसे कि यहाँ पे वेस्टेड का जो ऑप्शन देख रहे हैं, इसमें इस बच्चे का जो स्टेटस है वो नॉर्मल दिखा रहा है। इस वेस्टेड वाले ऑप्शन में आपको सभी कैटेगरी मिलेंगे, जैसे कि सैम, मैम, ओवरवेट और ओबीज। इस प्रकार के जो ऑप्शन है वो आपको वेस्टेड के ऑप्शन में देखने को मिलेंगे। अगर बच्चा नॉर्मल की स्थिति में रहेगा तो यहाँ पे ये जो कलर देख रहे हैं ग्रीन कलर, वो ग्रीन कलर ही दिखाएगा। अगर यहाँ पे बच्चा सेम यानी अति कुपोषित रहेगा तो यहाँ पे ये जो कलर है वो रेड कलर में शो करेगा। अगर ये बच्चा मैम यानी मध्यम अति कुपोषित में रहेगा तो इस बच्चे का जो कलर है वो येलो कलर में दिखाएगा। ओवरवेट में रहेगा तो ये बच्चा ब्लू कलर में दिखाएगा। और जो ओबीज की कैटेगरी है उसमें आप लोग जो ब्राउन कलर का ऑप्शन आप लोग देखते हैं तो उस कलर का यहाँ पे ऑप्शन दिखाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग वेस्टेड का जो स्टेटस देखेंगे इसमें आप लोग को ये सारी कैटेगरी देखने को मिलेगी। और जैसे कि यहाँ पे आप लोग स्टंटेड वाले जो कैटेगरी देख रहे हैं, यानी ये जो बच्चा है वो मॉडरेटली स्टंटेड है, यानी मध्यम अविकसित है। और इसमें दो कैटेगरी को जोड़ा गया है, जैसे कि सेवियरली स्टंटेड और मॉडरेटली स्टंटेड, यानी कि सीवियरली स्टंटेड का मतलब हो गया कि गंभीर अविकसित और मॉडरेट मॉडरेटली स्टंटेड का मतलब हो गया मध्यम अविकसित। यानी अभी जो इस बच्चे का स्टेटस है वो मध्यम अविकसित है। ये जो स्टंटेड का मतलब होता है नाटापन, तो इस बच्चे का जो नाटापन है वो मध्यम अविकसित है। तो इस प्रकार से आप लोग इसका स्टेटस देख सकते हैं। और यहाँ पे जो मॉडरेटली स्टंटेड दिखा रहा है, अगर यहाँ पे नॉर्मल जैसे यहाँ पे दिखा रहा है ऐसा दिखाता है तो समझिए कि ये बच्चे का जो स्टेटस है वो बिल्कुल सही है। और उसके बाद यहाँ पे है अंडरवेट, तो अंडरवेट में क्या दिखा रहा है, नॉर्मल दिखा रहा है। अंडरवेट में भी दो उपश्रेणियों को जोड़ा गया है, जैसे कि सीवियरली अंडरवेट और मॉडरेटली अंडरवेट। यानी सीवियरली अंडरवेट मतलब हो गया गंभीर कम वजन, मॉडरेटली अंडरवेट मतलब हो गया मध्यम कम वजन। तो अभी इसका क्या स्टेटस दिखा रहा है, इसका स्टेटस दिखा रहा है नॉर्मल। तो इस प्रकार से अब बच्चों का जो स्टेटस है उसको पहचान कर सकते हैं कि ये बच्चा किस कैटेगरी में गया हुआ है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए मैंने यहाँ पे और भी बच्चों का जो है कि आज ही ग्रोथ मॉनिटरिंग किया है हाइट और वेट डाल के। तो देखिए सभी बच्चों में जो है नॉर्मल दिखा रहा है, यानी ये बच्चा जो है इसका हेल्थ स्टेटस सही है, सभी प्रकार से ये बच्चा ठीक है। तो यहाँ पे ये ग्रीन दिखा रहा है। और जैसे कि हमने एक और बच्चे का जो ग्रोथ मॉनिटरिंग किया है हाइट और वेट डाल के, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये जो अंडर वेट है इसमें आप लोग देख सकते हैं मॉडरेटली अंडर वेट, यानी ये बच्चा मध्यम कम वजन में है। ये बच्चे का जो वजन है वो मध्यम कम है। और इसका जो स्टंटेड वाला ऑप्शन है यहाँ पे नॉर्मल दिखा रहा है और वेस्टेड वाला जो ऑप्शन है वो भी नॉर्मल दिखा रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो से आप सभी को जो 9.0 की अपडेट है उसमें ग्रोथ मॉनिटरिंग कैसे करना है इसकी जानकारी आपको क्लियर तरीके से मिल गई है। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप सभी को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को अन्य anganwadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी इस जानकारी के बारे में पता चल सके। तो मिलते हैं फिर किसी नई टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।